नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 27 फीट बाई तिरपन फीट के एक बहुत ही शानदार घर के नक्शे के बारे में। दोस्तों, ये नक्शा मैंने rentpurpose से बनाया हुआ है, किराए पर देने के लिए घर का नक्शा आज का हमारा ये रहने वाला है। और अगर आपके प्लॉट का साइज भी 27 फीट बाई तिरपन फीट का है या फिर इस प्लॉट साइज के आसपास अगर आपके प्लॉट का साइज है और आप जो है किराए पर देने के लिए जो है अपना घर बनाने जा रहे हैं, तो आज का जो वीडियो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बहुत ज़बरदस्त नक्शा दोस्तों ये रेंट पर देने के लिए रहने वाला है। तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है, कंप्लीट बात करेंगे इस डिज़ाइन की। और आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर ऐसे ही डिज़ाइन देखने को मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं प्लॉट के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, 27 बाई तिरपन का एक प्लॉट था। इसके फ्रंट साइड में रोड है, बाकी तीनों साइड में घर बना हुआ है। तो वेंटिलेशन के लिए हमने शाफ्ट वगैरह दिया हुआ है और टोटल जो है हमने इसमें पाँच यूनिट निकाला हुआ है किराए पर देने के लिए और एक दुकान भी निकाला हुआ है आगे की तरफ, जिसमें से चार यूनिट हमने हमारा single room Set है और एक यूनिट आपको डबल रूम सेट या फिर 1bhk टाइप आप बोल सकते हैं, जो कि हमने बैक साइड में दिया हुआ है। तो चलिए मेन गेट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका गेट लगेगा, मेन गेट पाँच फीट वाइड का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेयरकेस हमने फ्रंट साइड में ही दिया हुआ है। अप लिखा हुआ है, यहाँ से चढ़कर अपने हम फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर पर हम जाएँगे। आगे की तरफ आपको एक दुकान भी देखने को मिल जाएगा, सात फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट छः इंच का, जिसको आप किराए पर देख सकते हैं। यहाँ पर पाँच फीट वाइड का पैसेज है आपका आने जाने के लिए, और इस पैसेज का साइज दोस्तों पाँच फीट काफ़ी है। यहाँ पर आपका साइड में बाइक वगैरह भी पार्क हो जाएगा, जिसको भी आप किराए पे कमरा दोगे, अगर उसके पास स्कूटी या बाइक होगा वो साइड में खड़ी कर देगा, उसके बाद भी तीन फीट का आने जाने के लिए स्पेस आपका बचा रहेगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यूनिट ये हो जाएगा। साइज आप देख सकते हैं बेडरूम का नौ फीट दस इंच बाई नौ फीट ग्यारह इंच का, लगभग दस बाई दस का आपको रूम मिल जाएगा। और यहाँ पर अटैच टॉयलेट छः फीट पाँच इंच बाई चार फीट का, और यहाँ पे एल शेप में हमने किचन के लिए स्लैब दिया गया है। ठीक है, किचन की दीवार और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डायमेंशन तेरह फीट दस इंच हो जाएगा। वेंटिलेशन प्रॉपर हो रहा है, आप देख सकते हैं इस वाले बेडरूम का वेंटिलेशन यहाँ से हो जाएगा। विंडो लगा हुआ है तीन फीट छः इंच का, और किचन और टॉयलेट के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर एक शाफ्ट दिया गया है, और जो पाइप वगैरह है वो यहीं से नीचे आ जाएँगे, इसी शाफ्ट से नीचे आ जाएँगे और वेंटिलेशन का भी ये काम कर देगा। आपके स्पेसिस एरिया में भी यहाँ पर रोशनी रहेगी। एक ये हो गया और एक सेट ये हो गया, इसका भी आप साइज यहाँ पर देख सकते हैं।
और इसके साथ भी आप देख सकते हैं यहाँ पर ये किचन के लिए स्लैब और टॉयलेट। ठीक इसके अपोजिट दो सेट ये देखने को मिल जाएँगे आपको। ठीक है, चार हो गए और एक 1 BHK या फिर टू रूम सेट भी आप बोल सकते हैं इसको, यहाँ भी आपको बैक साइड में देखने को मिल जाएगा। अगर किसी फैमिली को भी आपको देना होगा तो आप दे सकते हैं। फैमिली को, स्टूडेंट को, एम्प्लॉय को, मल्टीपर्पज़ आप यहाँ पर ये रेंट के कमरे मैंने यहाँ पे निकाले हुए हैं। बाकी आपको अगर ये नक्शा अच्छा लगता है दोस्तों तो वीडियो को भी आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर भी अपने पास रख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।